क्रिया कलाब 6, 7.3.3, द्रिढ़ों तक, स्कलरिन काइमा, इसके लिए हमें नर्म और पके हुए अमरूद, नाशपाती, आयोडिन विल्यन, स्लाइड, कवर स्लिप और सुक्षमिदर्शी की आवश्यक्ता होगी. निडल के सहायता से अमरूद के कुछ नर्म भागों उतकों को निकाल कर स्लाइड के उपर रखें. इन उतकों पर आयोडिन विल्यन की दो बूंदे डालें. इन उतकों को निडल के सहायता से मसलें ताकि कोशिकाएं अलग-अलग हो जाएं. सुक्ष्म दर्शी में निम्न आवर्धन पर इसका आवलोकन करें. आपको पेरन काइमा से घिरी गहरे रंग की रचनाएं दिखाई देंगी. इन में से एक या दो गहरी रचनाओं पर सुक्ष्म दर्शी में फोकस करें. स्क्लेरन काइमा उतक पौधे को कठोर और मजबूत बनाता है. इसकी कोशिकाएं लंबी, पतली और मृत होती हैं. क्योंकि इस उतक की भित्ती लिगनिन के जमाओ के कारण मोटी होती है. लिगनिन कोशिकाओं को द्रड बनाने के लिए सीमेंट की तरह कारे करने वाला एक रासाइनिक पदार्थ है. कोशिका भित्ती में इसके जमाओ के कारण कोशिकाओं के मध्य आंतरिक इस्थान नहीं होता है. नारियल के रिशे संतरों के बीजों का आवरण सुखी तोरए के रिशे आदी भी स्कलेरन काइमा उतक के उदाहरण है.